Hello friends, आज हम नाइन्थ क्लास की book-beehive के chapter 8 REACH FOR THE TOP के PART-2 MARIA SHARAPOVA के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। अगर आपको इस चैप्टर के MCQs या फिर फुल चैप्टर की एक्सप्लेनेशन को देखना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऐसा कर सकते हैं। आइए करते हैं इस चैप्टर के question answers. What is something disarming about MARIA SHARAPOVA? MARIA SHARAPOVA के बारे में क्या चीज़ डिजार्मिंग थी, लाइकेबल थी, चार्मिंग थी, अट्रैक्टिव थी, ये आपको बताना है। MARIA SHARAPOVA a Russian girl, जो MARIA SHARAPOVA एक रशियन गर्ल है, इज आ डिटरमाइंड गर्ल, जो कैसी थी, एक डिटरमाइंड गर्ल थी, हु वर्कड हार्ड, जिसने कठिन परिश्रम किया था, to get the world number 1 position in women's tennis. Women's tennis में नंबर 1 पोजीशन पाने के लिए मारिया ने बहुत मेहनत की थी। शी इज अ गर्ल, वह एक ऐसी लड़की थी विद अ स्माइलिंग फेस, जिसके फेस पे हमेशा स्माइल रहती थी, एंड ग्लैमरस अटायर, और उसमें ग्लैमरस की झलक भी दिखाई देती थी। Why did MARIA SHARAPOVA leave Siberia for the USA? USA में जाती है, साइबेरिया को छोड़ के चली जाती है, तो क्यों जाती है? At the age of 9 years, 9 साल की जब MARIA SHARAPOVA थी, मारिया लेफ्ट साइबेरिया, मारिया साइबेरिया को छोड़ करके चली जाती है फॉर फ्लोरिडा। और कहाँ जाती है? फ्लोरिडा में, जो कहाँ पर है? In the USA, to attend a training camp of tennis. और क्यों जाती है? एक टेनिस का ट्रेनिंग कैंप को अटेंड करने के लिए वह साइबेरिया को छोड़ करके यूएसए में फ्लोरिडा में चली जाती है। What lesson had SHARAPOVA learn at the age of 9? जब शारापोवा 9 साल की थी तो वह क्या सबक सीखती है, क्या लेसन उसे प्राप्त होता है? At the age of 9, SHARAPOVA left for Florida to attend a training camp. 9 साल की उम्र में शारापोवा फ्लोरिडा चली जाती है एक ट्रेनिंग कैंप को अटेंड करने के लिए। और ट्रेनिंग कैंप किसका होता है?
वह टेनिस की ट्रेनिंग कैंप होता है। Her father went with her, उसके फादर उसके साथ जाते हैं। Her mother couldn't go with her, उसकी माँ उसके साथ नहीं जा पाती because of visa restrictions, क्योंकि कुछ वीजा की प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। So she had to face a heart wrenching separation from her mother, इसलिए उसे अपनी माँ से अलग रहना पड़ता है। और ये बड़ा हार्ट रेंचिंग था, बड़ा हृदय विदारक था। The separation made her learn an important lesson, और ये सेपरेशन था, दो साल का सेपरेशन था, दो साल अपनी माँ से अलग रही। उसने उसे एक इम्पोर्टेंट लेसन सिखा दिया दैट कि tennis excellence would come only at a price, कि अगर आपको टेनिस में एक्सेलेंट होना है तो वह प्रतिभा, उसके लिए आपको कोई ना कोई कीमत चुकानी पड़ती है। How was Maria Sharapova treated by the seniors in the training camp? Training camp में MARIA SHARAPOVA को उसके सीनियर्स कैसे ट्रीट करते थे, कैसे उसके साथ बिहेव करते थे? Maria Sharapova's seniors treated her badly, उसको बहुत बुरी तरह से ट्रीट करते थे। They asked her to tidy up the room and clean it, उसे कहते थे कि रूम की साफ सफाई करो। Then her age was just nearly ten years, और तब वह उसकी एज दस साल की भी नहीं थी, लगभग दस साल की वह होने वाली थी, क्योंकि नौ साल की जब वह थी तब वह कैंप में चली गई थी और उसने अपना दसवां बर्थडे भी नहीं सेलिब्रेट किया था। What does MARIA SHARAPOVA say about her Russian nationality? MARIA SHARAPOVA अपनी रशिया की राष्ट्रीयता के बारे में क्या कहती है, ये एक्सप्लेन करना है। MARIA SHARAPOVA speaks with an American accent. MARIA SHARAPOVA एक अमेरिकन एक्सेंट में बोलती है, अमेरिकन भाषा में बोलती है। She proudly parades her Russian nationality, और रशियन नेशनलिटी की वह गर्व से उसकी, उसका पक्ष लेती है, उसको परेड करती है। She explains that her blood is totally Russian. वह एक्सप्लेन करती है कि उसका जो ब्लड है वह पूरी तरह से रशियन है। She also says that she will play the next Olympics for Russia if they want so. वह यह भी कहती है कि वह अगले ओलंपिक्स रशिया के लिए खेलेगी यदि रशिया ऐसा चाहेगा। Draw a comparison between Santosh Yadav and MARIA SHARAPOVA. MARIA SHARAPOVA और संतोष यादव के कैरेक्टर के बीच में एक कंपैरिजन करना है कि वे किस प्रकार से एक दूसरे के समान हैं।
Both Santosh Yadav and Maria Sharapova struggled for success. दोनों ने ही सक्सेस के लिए स्ट्रगल किया है। They had a clear vision of their life. अपने जीवन के प्रति उनकी क्लियर विजन थी, क्लियर दृष्टिकोण था। They wanted to become something in life. जीवन में दोनों ही कुछ बनना चाहती थी। If we talk about Santosh Yadav, we know that to get education she protested her parents and the customs. कि एजुकेशन प्राप्त करने के लिए भी उसने अपने पेरेंट्स को का विरोध किया और कस्टम्स जो परंपराएं थी उनका भी विरोध किया। She left her home and struggle. उसने अपना घर छोड़ दिया, उसने संघर्ष किया। At last she became the world's first woman who scaled the Mount Everest twice. और लास्ट में हमें पता चलता है कि वह विश्व की ऐसी पहली महिला बनी जिसने माउंट एवरेस्ट को दो बार स्केल किया। In the same way Maria faced many problems. She suffered from the heart wrenching separation of her mother. Maria ने भी इसी तरह की कुछ समस्याएं फेस की हैं और सबसे पहले तो उसने अपनी माँ से अलग रहना फेस किया कि दो साल की हार्ट रेंचिंग सेपरेशन को महसूस किया। But she did hard work, लेकिन उसने कठिन परिश्रम किया। And got the world number one position in women's tennis. और वुमेन्स टेनिस में, अ, विश्व की नंबर वन पोजीशन हासिल की। They proved that nothing is impossible. उन दोनों ने ही ये बात प्रूव कर दी कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है before determination and iron will. अगर आप निश्चय कर लेते हैं, डिटर्मिनेशन कर लेते हैं और आपकी आयरन will होती है, आपकी इच्छा शक्ति मजबूत होती है, तो आप हर चीज़ अचीव कर सकते हैं। Write in short Maria Sharapova's journey to the top. Maria Sharapova की जर्नी बतानी है कि टॉप पर कैसे पहुंची। Maria Sharapova was born in Siberia, Russia. Russia में साइबेरिया है, वहां पर इसका जन्म हुआ। At the age of nine she left for the USA with her father. अपने फादर के साथ यूएसए चली गई नौ साल की उम्र में। She had to live there without her mother for two years. अपनी माँ के बिना उसको वहां पर दो साल रहना पड़ा। She did hard work while having heart wrenching separation from her mother. उसने कठिन परिश्रम किया और साथ के साथ ही अपनी माँ के साथ जो वह रह नहीं पाई थी, उससे अलग रह रही थी, उसको भी सहन किया।
She learned an important lesson उसने L E A R N T उसने एक इम्पोर्टेंट लेसन सीखा that tennis excellence would come at a price कि जो टेनिस एक्सेलेंस है would only come at a price उसकी कोई ना कोई कीमत चुकानी पड़ती है। Maria's seniors in the training camp treated her badly Maria के जो सीनियर्स थे ट्रेनिंग कैंप में, उन्होंने भी उसको बहुत बुरी तरह से ट्रीट किया। She got the number one position on Monday twenty second August 2005 2005 में मंडे के दिन, सोमवार के दिन 22 अगस्त 2005 को नंबर वन पोजीशन हासिल की। She also won five grand slam championships पाँच ग्रैंड स्लम चैंपियनशिप्स भी उसने जीती। And became a brand in tennis और टेनिस में वह एक ब्रांड बन गई। Why does Maria call tennis a business Maria tennis को एक बिज़नेस क्यों कहती है, ये बताना है। For Maria playing tennis is a professional game कि जो टेनिस है वो एक प्रोफेशनल गेम है। That can be played by following rules and regulations जो रूल्स और रेगुलेशंस हैं, उनको फॉलो करके ये गेम खेला जा सकता है। And which is similar to run a business और ये कैसे है? जैसे हम एक बिज़नेस को चलाते हैं रूल और रेगुलेशंस के बेस पर, वैसे ही टेनिस को भी रूल और रेगुलेशंस को फॉलो करके खेला जा सकता है। इसलिए वह इसे एक बिज़नेस कहती है। What does Maria Sharapova love reading Maria Sharapova को क्या पढ़ना अच्छा लगता है? Maria Sharapova loves reading the novels of Arthur Conan Doyle एक राइटर हैं आर्थर कॉनन डॉयले इनके नॉवेल्स पढ़ना MARIA SHARAPOVA को बहुत अच्छा लगता है। Why did Maria wish to become number one in the world world में नंबर वन क्यों बनना चाहती है? ये बताना है आपने। Maria wished to become the number one tennis player in the world world में नंबर वन टेनिस प्लेयर बनना चाहती थी because it was her childhood dream क्योंकि ये उसका बचपन का सपना था। और उसने इसे अचीव भी किया, वो नंबर वन पोजीशन पे टेनिस के फ़ील्ड में आ गई। I hope आपको सभी क्वेश्चन आंसर से समझ में आ गए होंगे। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दें। Have a nice time.